नमस्कार साथियों, कैसे आप सभी? मैं सोनी चौधरी एक बार फिर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार SSC MAKER में। आज जो हमारी क्लास होगी, आज हम डिस्कस करेंगे साइंस के क्वेश्चन जो आपके विभिन्न एग्जाम्स में पूछे गए हैं, तो उन पर आधारित आज ये क्वेश्चन सेशन आपका होने वाला है। आपको वो सारी चीज़ें यहाँ पर बताई जाएंगी, आपको वे टॉपिक्स बताए जाएंगे जहाँ से क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, चाहे आपका कोई भी वो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम हो, सभी के लिए सामान्य जो विज्ञान है ये इंपॉर्टेंट होता है। तो वो चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। अपनी तैयारी आप उसी के अकॉर्डिंग करें कि जो आपके एग्ज़ाम में आता है। इधर उधर की चीज़ों पर ज़्यादा ध्यान मत दीजिएगा, भटकाव जीवन में नहीं रखना है, ठीक है। वो चीज़ पढ़ें जो एग्ज़ाम में पूछी जाती है। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन जो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल यहाँ पर होने वाला है। जल्दी से सभी बच्चे बड़े ध्यान से क्वेश्चंस को पहले, सबसे पहला जो आपका प्राथमिक कार्य होगा, प्राइमरी जो वर्क है वो ये है कि क्वेश्चंस को आपको बिल्कुल ध्यान से पढ़ना है, उसके बाद ही आंसर आप करेंगे, जिससे आपको उस क्वेश्चन में का लॉजिक पता चले कि वो पूछना क्या चाहता है, ठीक है। चलिए, क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि क्वेश्चंस का जो आंसर है वो क्वेश्चंस में ही छिपा होता है अगर आप उसको समझ लेते हैं। पहला क्वेश्चन है कि 10 दिन से अधिक दिन तक उपवास करने पर लीवर पर क्या प्रभाव पड़ेगा। अगर आप 10 दिन तक उपवास करते हैं, आपने शायद किया भी होगा, तो उसके बाद आपका जो लीवर है, यकृत है, उस पर क्या प्रभाव पड़ेगा। लीवर में ग्लूकोज का स्तर कम हो जाएगा, लीवर में ग्लूकोज स्तर अधिक हो जाएगा, लीवर में ट्राई ग्लिसराइड्स घटने लगते हैं, लीवर में ट्राई ग्लिसराइड्स जो हैं ये बढ़ने लगते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन, इसमें आपको ध्यान रखना है, आपके लीवर में जो ग्लूकोज स्तर है इसका जो वेटेज है ये कम हो जाएगा, ठीक है ना। क्या हो जाएगा? ग्लूकोज का स्तर जो होगा ये काफ़ी कम हो जाएगा अगर आप 10 दिन तक लगातार उपवास करेंगे, ठीक है। चलिए, तो ये था पहला क्वेश्चन, काफ़ी इंपॉर्टेंट, ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर यहाँ पर हो जाएगा। निम्नलिखित विटामिन में से कौन सी किसी स्वप्न को पर्याप्त अवधि तक याद रखने में सहायक होती है? इनमें से आप किस विटामिन का यूज करें जिससे आपके जो सपनों आपको दिखाई देते हैं। जैसे रात में आपको दिखाई दिया कि मैं यूपी में दरोगा बन गया, यूपी में को एस कांस्टेबल बन गया, या रेलवे में एनटीपीसी में मैं मास्टर आ, स्टेशन मास्टर की मैंने जॉब निकाल ली है, वो फाइनल मेरा सिलेक्शन हो चुका है, या MTS में मेरा सिलेक्शन है, CGL में मेरा सिलेक्शन है। तो वो इस तरह का जो आपको सपना दिखाई देता है वो अगर आप उसको लंबे समय तक याद रखना चाहते हैं तो उसके लिए आपको किस विटामिन्स का यूज करना होगा। Which of the following vitamins helpful in a remembering a dream of a sufficient period, एक अवधि तक उसको याद रखने में सहायक जो होता है ये आपका विटामिन बी टू होता है। कौन सा विटामिन है भाई? विटामिन बी टू है जो आपकी इस प्रक्रिया में सहायक सिद्ध होगा। तो आप ये जानकर जो है बड़ा आपको अच्छा भी लगेगा कि अगर आपको सपने याद रखने हैं तो विटामिन बी टू का आप यूज़ कर सकते हैं। आ, अगर देखा जाए तो विटामिन हमारी बॉडी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हमारे जो बॉडी स्ट्रक्चर है उसमें ये बड़े अहम भूमिका निभाते हैं विटामिन, प्रोटीन्स, ठीक है। तो आप इनको समय समय पर लेते रहिएगा, ठीक है, जो कि आपकी बॉडी के लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगे। केला जो कि एक फल के रूप में अत्यधिक मूल्यवान भोज्य पदार्थ माना जाता है कि प्रति ग्राम होता है। अगर एक केले को आप खाते हैं, प्रति ग्राम केला आप खाते हैं, सौ ग्राम आप केला खाते हैं तो इसमें आपको कितनी कैलोरी मिलने वाली है? इसमें आपको दो चार सौ छियालीस कैलोरी ऊर्जा मिलेगी, तीन सौ तीन सौ सो, चार सौ सोलह, तीन सौ सोलह, दो सौ सोलह या एक सौ सोलह कैलोरी आपको ऊर्जा मिलेगी। Banana is a consider a very valuable food, it's as a fruit content per hundred grams आपको इसमें एक सौ सोलह कैलोरी एनर्जी का जो है पदार्थ मिलने वाला है। ध्यान रखिएगा एक सौ सोलह किलो कैलोरी आपको यहाँ पर मिल जाएगी, ठीक है। अगर नॉर्मल हम बात करें, नॉर्मल तो एक केला खाने से मनुष्य को लगभग 89 कैलोरी ऊर्जा मिलती है, लेकिन ये ऑप्शन में नहीं है भाई, तो इसके नज़दीकी ऑप्शन क्या हुआ, 116 हुआ, यही आंसर आपका यहाँ पर हो जाएगा। माँ का दूध दुग्ध नवजात को लगभग संपूर्ण आहार प्रदान करता है, किंतु इसमें निम्नलिखित का अभाव रहता है। Mother's milk provides almost complete nutrition to the newborn but it's lack the follow following. इनमें से कौन सा वो पदार्थ है जो माँ के दूध में नहीं आपको मिलता, बाकी सारी चीज़ें इसमें मिल जाती हैं। इसमें आपको लोहो मिल जाएगा, आयरन मिल जाएगा, कैल्शियम मिल जाएगा, मैग्नीशियम मिल जाएगा या पोटेशियम मिल जाएगा। तो इसमें किसका अभाव रहेगा? इसमें अभाव रहता है आयरन का। किसका? आयरन का अभाव इसमें मिलता है, बाकी सारी चीज़ें आपको उसमें मिल जाएंगी। कैल्शियम है, मैग्नीशियम है, पोटेशियम है, ठीक है ना, ये सभी चीज़ें आपको वहाँ पर मिलेगी। जिंक है जो एक नवजात के लिए इम्पोर्टेंट न्यूट्रिएंट होते हैं, वो सारे चीज़ें आपको यहाँ पर मिलने वाली है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव शरीर का कौन सा भाग शरीर ताप को नियंत्रण रखता है? हृदय है, फेफड़े है, यकृत है या वृक्क यानी कि किडनी है। Which part of the human body controls the body temperature? Heart हो जाएगा, लंग्स हो जाएंगे, लीवर हो जाएगा या किडनी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव। तो ध्यान रखिएगा जो फेफड़े होते हैं ये मानव शरीर को क्या करते हैं, उसके टेम्परेचर को नियंत्रित रखते हैं। तो आंसर नंबर आपका यहाँ पर बी होने वाला है। चलिए नेक्स्ट है आपका सीएनजी एक है, इसकी फुल फॉर्म आपको बतानी है, सीएनजी को क्या कहा जाता है। इसको <clears throat> ये सीएनजी है भाई, जी किसको करेंगे आप, सीएनजी, सीएनजी।
जी, ठीक है। चलिए, इसको कंप्रेस्ड न्यूचरल नेचुरल गैस हम कहते हैं, या इसको कायजन नेचुरल गैस इसको कहा जाएगा, या कंडेंस्ड नाइट्रोजन गैस इसको कहा जाएगा, या कंट्रोल्ड नेचुरल गैस इसको कहा जाएगा। तो ध्यान रखिएगा सीएनजी को हम क्या कहते हैं, सीएनजी को हम कहते हैं कंप्रेस्ड नेचुरल गैस इसको कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए सही होगा भाई। चलिए, निम्नलिखित में से किस एक का अधिकतम ईंधन मान होता है, यानी कि जिसमें अधिकतम ईंधन मान किसका है, हाइड्रोजन का है, चारकोल का है, प्राकृतिक गैस का है, गैसोलीन का है। Which one of the following has the maximum fuel value, जिसकी फ्यूल वैल्यू ज़्यादा होगी ये इसमें से कौन सा पदार्थ होगा? तो हाइड्रोजन की फ्यूल वैल्यू सबसे ज़्यादा होती है अकॉर्डिंग टू ऑप्शंस, तो ये आपको ध्यान रखना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको क्या कह रहा है, एक बार इसको समझिएगा, समझने के बाद आप इसको आंसर करने का प्रयास करेंगे कि निम्न में से कौन सा पदार्थ साबुन में या साबुन बनाने की प्रक्रिया में यूज होता है। वनस्पति तेल है, मोबिल तेल है, केरोसिन तेल है या जिसको केरोसिन हम कहते हैं, कटिंग तेल है। ठीक है, which of the following substance is use to be making soap, साबुन जो होती है उसके बनाने के लिए उसमें वनस्पति तेल या वनस्पति घी का यूज किया जाता है, दोनों को आप लिख सकते हैं। या तो वनस्पति तेल आपको ऑप्शन में मिलने वाला है भाई, या वनस्पति घी आपको मिलने वाला है, इन दोनों का ही यूज उसमें किया जाता है। ठीक है, और इसी के साथ साथ कास्टिक सोडे का भी यूज होता है। किसका? कास्टिक सोडा, या आप कह सकते हैं कास्टिक पोटास, कास्टिक पोटास, इन दोनों का भाई यूज होता है, ध्यान रखिएगा। तो आंसर नंबर आपका ए यहाँ पर सही हो जाएगा। कौन सा है आंसर नंबर ए। चलिए नेक्स्ट है आपका, गेहूं की खेती के लिए निम्न में से कौन उर्वरा का उपयोग करेंगे? ठीक है, गेहूं की खेती के लिए वैसे तो इसमें जो दिया गया है मोस्टली सारी ही चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा इसमें यूजफुल होता है ये नाइट्रोजन होता है। ठीक है, नाइट्रोजन जो होता है ये इसकी वृद्धि के लिए सहायक है, इसमें पोषक तत्व बनाए रखने के लिए सहायक है, इसको एक समय तक ग्रीन या हरा भरा रखने में भी ये सहायक होता है। तो इसका आंसर आपका ए यहाँ पर सही होगा भाई। ठीक है ना, आंसर नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, मच्छर भगाने वाली दवाओं में सक्रिय रसायन कौन सा है? एलिथ्रिन है, एट्रोपिन है, या आइसोप्रोक्सीफिनाइल इसमें होगा, बेंजीन एक्साक्लोरोफिन इसमें होगा। जो आप लगाते हैं आप रात्रि के समय में मोस्टली आपने देखा होगा, या तो आप किसका यूज़ करते हैं, ओडोमोस वगैरह का यूज़ करते होंगे, या आप कोइल्स वगैरह का यूज़ करते हैं, या ऑल आउट्स जो आती हैं उनका यूज़ आप करते हैं। एक मच्छरों का मालिश वाला जो तेल आता है उसका आप यूज़ करते हैं। तो इसमें आपको एलिथ्रिन जो पदार्थ है ये इसमें रसायन मिला होता है, जिसकी दुर्गंध से या खुशबू से जो भी आप कहना चाहें ये मच्छर वहाँ से भाग जाते हैं। तो ऑप्शन नंबर आपका ए सही होगा, एलिथ्रिन। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, रक्त समूहों की खोज किसने की थी? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने, विलियम हार्वे ने, रॉबर्ट कोच ने या कार्ल लैंडस्टीनर ने? The discovery of blood groups, ये ब्लड ग्रुप्स जो होते हैं, जैसे आ, किसी का ब्लड ग्रुप ए आपने देखा होगा, किसी का ब्लड ग्रुप बी आपने देखा होगा, ओ प्लस आपने देखा होगा, ओ निगेटिव आपने देखा होगा। तो ये ग्रुप्स जो बनाए ये किसने बनाए? क्वेश्चन नंबर 11 ध्यान रखिएगा, ये किसके द्वारा बनाए गए थे? ये कार्ल लैंडस्टीनर के द्वारा बनाए गए थे। तो आंसर नंबर डी सही हो जाएगा भाई, सभी बच्चे ध्यान रखिएगा। मानव मस्तिष्क के निम्नलिखित भाग में से कौन सा एक निगरण और उल्टी को नियंत्रित केंद्र है या नियंत्रित करता है? ठीक है, which one of the following parts of the human brain is the control centre for swallowing and vomiting. जो उल्टियां होती हैं और आपकी स्लोविंग जो आपको होती है इसको नियंत्रित कौन करता है? तो ये जो आपका मेडुला है, क्या है? मेडुला है, ये आपको इसके नियंत्रण करेगा। तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा। ठीक है ना। इसमें आपको भोजन वगैरह जो संकेत होता है कि खाना खाना है, भूख लगी है, ये संकेत आपको दिए जाते हैं। अगर आपको छींकना है, इसका संकेत भी आपको कौन देगा? छींकने का संकेत भी आपको ये मेडुला ही देगा। ठीक है, आपको उल्टी आती है, वोमिटिंग होती है, इसका संकेत भी या इसको नियंत्रित करने का कार्य भी कौन करेगा? ये मेडुला ही करता है। मानव शरीर में निम्नलिखित में से कौन सी ग्रंथि अंतःस्रावी व बाह्य स्रावी दोनों प्रकार की ग्रंथियां होती हैं, यानी कि दोनों प्रकार के कार्य करती है? एड्रेनल ग्रंथि है, आश्रु ग्रंथि है, अग्नाशय है, थायराइड है। Which of the following glands is the human body in a endurance gland and the same gland and excretory gland इसको कहा जाएगा, ये एक्सक्रीटरी ग्लैंड इसको कहते हैं। तो ये आपका हो जाएगा क्या? अग्नाशय ग्रंथि जो होगी, ठीक है ना, पेंक्रियाज इसको हम कहते हैं। ये अंतःस्रावी भी होती है, अंतःस्रावी, और ये बाह्य स्रावी भी होती है, बाह्य स्रावी, ये दोनों का कार्य यहाँ पर करती हैं। अंतःस्रावी जो है ये शकरा को नियंत्रित करती है, शकरा को विनियमित आप कह सकते हैं, इसका कार्य होता है विनियमित करने का। बाह्य का अगर कार्य है तो ये पाचन में सहायक होती है, पाचन में सहायक। ठीक है, यहाँ तक किसी को कोई डाउट तो आप पूछ सकते हैं। निम्नलिखित रोगों पर विचार करें, भाई विचार करो, ये क्या कहना चाहते हैं, ये विचार करने के लिए कह रहे हैं। डिप्थीरिया है, छोटी माता है जिसको चिकन पॉक्स हम कहते हैं, चेचक है, स्मॉल पॉक्स इसको कहेंगे, केवल एक और दो। इनमें से आपको क्या बताना है? इनमें से आपको बताना है भाई, ये ऑप्शन थोड़ा सा मुझे डाउटफुल लग रहा है। ठीक है, इसमें नीचे एक लैंग्वेज लिखना था जो हमारे टाइपिस्ट नहीं लिख पाए।
इस क्वेश्चन को आप छोड़ेंगे क्योंकि ये कंप्लीट नहीं है भाई, इसको कंप्लीट ना होने की वजह से ये क्वेश्चन आपको कल कराया जाएगा, ठीक है, ये क्वेश्चन कल आपको करा दिया जाएगा। चलिए नेक्स्ट है, इबोला वायरस का नाम क्या है? एक शहर के नाम से लिया गया है, एक प्रांत के नाम से लिया गया है, एक नदी के नाम से लिया गया है, एक पर्वत के नाम से लिया गया है। The name of Ebola virus taken from, तो ये एक नदी है कहाँ पर? साउथ अफ्रीका में, जो कागो की सहायक नदी है या कागो नदी भी आप उसको कह सकते हैं। तो ये नदी के नाम पर एक इबोला वायरस का नाम रखा गया है जो कि साउथ अफ्रीका की नदी है, सॉरी अफ्रीका कॉन्टिनेंट की, अफ्रीका, इसको कागो नदी भी कहते हैं, कांगो, कोंगो या कांगो नदी भी इसको कहते हैं। इबोला वायरस की अगर शुरुआत की बात की जाए, इसके लक्षण या इसको जो नामांकन दिया 1976 में इसको नामांकन दिया गया था, ठीक है। तो भाई ये थे आज के हमारे 15 क्वेश्चन जो हमने यहाँ पर डिस्कस किए आपके तीनों पोर्शन से, फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स से, जो कि आपके एग्जाम के लिए काफ़ी यूजफुल हैं। आप इनको बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा, जितने पार्ट्स आपको कराए गए हैं एक एक पार्ट्स आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम यहाँ पर लेके आते हैं जो आपके एग्ज़ाम के लिए वेरी यूज़फुल है भाई, तो बड़े ध्यान से आप इनको करें क्योंकि बड़ी मेहनत से इनको लाया जाता है, बड़ी मेहनत से इनको तैयार किया जाता है, ठीक है। चलिए इसी के साथ SSC CGL 2022-23 के लिए आपके जो वैकेंसीज हैं ये संकल्प बैच के द्वारा आपको यहाँ पर तैयारी की जा रही है, कराई जा रही है, जिसमें कंप्लीट आपको वीडियो कोर्स मिलेगा विद क्लास नोट्स। साथ ही साथ आप ध्यान रखेंगे इसमें आपको डाउट सेशन की सुविधा दी गई है। मात्र 500 रुपीज़ में आपको प्री और मेंस दोनों का बैचेज यहाँ पर मिलेगा। आप चाहे मेंस की तैयारी करें चाहे प्री की, दोनों की तैयारी करें, सभी के ये बैचेज आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं। और ये ऑफर काफ़ी सीमित समय तक के लिए है, आप इसका लाभ उठा सकते हैं। कोई समस्या है तो आपको ये यहाँ पर नंबर प्रोवाइड किया गया, आप किसी भी समय कॉल करके जानकारी ले सकते हैं। और कोर्स से रिलेटेड कोई भी जानकारी अगर आपको चाहिए तो SSC maker एप्लीकेशन को डाउन कर, डाउनलोड करना आप नहीं भूलिएगा, ठीक है। इसी प्रकार से आपका CRPF के लिए स्पेशल बैच है जिसमें आपको सेम क्लास रिकॉर्डेड है, क्लास नोट्स हैं, डाउट सेशन है। मात्र दो सौ पचास रुपये में आपको यहाँ पर मैथ्स, रीजनिंग, हिंदी और आपकी जीके, जीएस सभी क्लासेस यहाँ पर मिलेगी। और साथ में आपको करंट अफेयर्स को बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पर सुबह के समय क्लास आपकी होती है, तो सभी बच्चे करंट अफेयर्स से भी जुड़ना मत भूलिएगा, ठीक है। चलिए ध्यान रखेंगे ये आपका यहाँ पर और भी बैचेज है, जैसे MTS के लिए श्योर सिलेक्शन बैच है, CHSL के लिए भी आपका श्योर सिलेक्शन बैच यहाँ पर है, कंप्लीट आपको यहाँ पर कोर्स मिलेगा, क्लास नोट्स मिलेंगे, डाउट सेशन मिलेगा और भी आपको यहाँ पर बहुत सारी फैसिलिटीज़ मिलेंगी जो आपको ध्यान रखना है। उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल के लिए आपकी वैकेंसीज जो आने वाली हैं उनको अभी से आप रेडी रहें, तैयार रहें। तो स्पेशल बैच है ये आपका यूपी पुलिस स्पेशल के लिए।
Maths, reasoning, Hindi, GK, GS, UP special सभी इसमें आपको मिलेगा। मात्र तीन सौ निन्यानवे रुपये में आप इस बैच को परचेज कर सकते हैं और सारे जो कोर्सेज से संबंधित सब्जेक्ट हैं वो आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। ठीक है, अगर हम बात करें आपकी क्लासेस की तो सुबह छः बजे आपकी करंट अफेयर्स की क्लास होती है, नौ बजे आपकी मैथ्स की क्लास है, ग्यारह बजे भाई आपकी जीके जीएस की क्लास होती है जोगेन सर के द्वारा, आपकी चार बजे रीजनिंग की क्लास होती है निखिल सर के द्वारा, जहां पर भी रीजनिंग आपका पूछा जाएगा किसी भी एग्जाम में। और आपका यहाँ पर आठ बजे ये क्लास है मैथ्स और रीजनिंग की अजय सर के द्वारा। बिल्कुल आपकी यूट्यूब पर ये जो क्लास है लाइव चलती है। जितनी मैंने आपको क्लासेस बताई हैं ये सभी भी लाइव हैं, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट हैं। आप इनको बिल्कुल एंजॉय के साथ पढ़ सकते हैं, अपनी तैयारी बेहतर कर सकते हैं। तो रात आठ बजे सभी बच्चे जुड़ना ना भूलिएगा और हमारे जितने भी यहाँ पर क्लासेस हैं उनसे भी आप सभी बच्चों को जुड़ना है, बेहतर तरीके से क्लासेस आपको कराई जाती हैं। इसके बाद आपको ध्यान रखना है कुछ लिंक आपको दिए गए हैं जिसके माध्यम से आप हमसे कनेक्ट हो सकते हैं। ये SSC maker application download करने को आपको ये लिंक दिया गया है। इसके बाद अब आप हमें इस लिंक से Instagram पे फॉलो कर सकते हैं। ये फेसबुक लिंक है भाई, फेसबुक पे आप हमें इस लिंक के माध्यम से फॉलो कीजिएगा। ये आपका ट्विटर सॉरी Telegram Channel है भाई, Telegram Channel को भी आपको ज्वाइन करना है और ज्वाइन करने के साथ साथ आपको यहाँ पर बहुत सारे जो एक्स्ट्रा इंफॉर्मेटिव चीज़ें हैं वो यहाँ पर शेयर की जाती हैं, तो आप उसका लाभ यहाँ से उठा सकते हैं। आप हमें ट्विटर पे फॉलो कर सकते हैं, सबसे नीचे जो लिंक है ये SSC maker YouTube का लिंक है जो आपको दिया गया है। SSC maker YouTube को आपको सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन का बटन दबाना है, जिससे क्लास का नोटिफिकेशन आप सभी बच्चों तक पहुंचता रहेगा। तो आज तक यही था आज का आपका क्लास, कैसा लगा ज़रूर बताएं। कोई डाउट रह जाता है कमेंट बॉक्स में आप पिन कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।